गाइस आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
बहुत पुरानी बात है। एक देश में एक राजा हुआ करता था। उसका नाम मायादास था। लालची होने से वह गरीब बनकर रहता था। एक बार उसके महल में एक मुनि आए। राजा ने मुनि को सत्कार दिया। राजा के सत्कार से संतुष्ट मुनि बोले, राजा, तुम्हारा कल्याण हो, मनचाहा वरदान मांगो। मुनि द्वारा इस प्रकार कहे जाने पर वह लोभ से बोला, मेरे द्वारा छुए गए पदार्थ सोने के हो जाएँ, ऐसा ही हो। यह कहकर मुनि चले गए। मुनि से वरदान लेकर मायादास घर में घुसा। वहाँ पर रखी चीज़ों को उसने स्पर्श किया। जैसे ही उसने स्पर्श किया, वह चीज़ें फौरन ही सोने की हो गईं। यह देखकर राजा बहुत खुश हुआ। इसके बाद उसे बहुत प्यास लगी। वह जैसी जल पीने लगा, जल भी सोने का हो गया। तभी राजकुमारी फूलों की टोकरी लेकर वहाँ आई। पिताजी, ये फूल बहुत सुंदर हैं, यह बोली। राजा ने टोकरी को हाथ से छुआ। उसके छूने से टोकरी भी सोने की हो गई। यह देखकर राजकुमारी बहुत दुखी हुई। पुत्री को मनाने के लिए मायादास ने उसे अपनी गोद में बिठा दिया, परंतु राजकुमारी सोने की मूर्ति हो गई। मायादास शोक के कारण जोरों से रोने लगा। तभी वह मुनि राजा के सामने आए। मायादास ने उन्हें नमस्ते किया। ऋषि, अपना दिया हुआ वरदान वापस ले लें, मेरी पुत्री मेरा जीवन है, ऐसा निवेदन किया। मुनि बोले, मायादास, तुम्हें अब सोने का महत्व समझ में आ गया होगा। बगीचे से जल लाओ, उस जल से सींची वस्तुएँ पहले जैसी हो जाएँगी। ऐसा कहकर मुनि वहाँ से चले गए। राजा ने बगीचे से जल लाकर सभी वस्तुओं पर छिड़क दिया, जिससे वह पहली जैसी हो गई। सोने की राजकुमारी भी हंसने बोलने लगी। राजा बहुत खुश हुआ। अब वह जान चुका था कि लालच बुरी बला है। शिक्षा। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। जितनी वस्तुएँ हमारे पास हैं, उसी में संतोष करना चाहिए। Thank you.
Guys अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you.